आपके सामने है करन्ट इलेक्रिसिटी की एक प्रॉब्लम कॉस्चन चलिए देख लेते हैं क्या कॉस्चन है नुमेरिकल है फाइंड दा एक्विलेंट रेजिस्टेंस बिटिविन पॉइंट ए एंड बी इन दा गिवन सर्किट ध्यान दीजे क्या पूछा है इक्विलेंट रेजिस्टेंस का मतलब होता है कि पूरे सर्किट में जितने भी रेजिस्टेंस लगे हुए हैं इन में से कुछ सिरीज में हैं कुछ पैरलल में हैं लेकिन सब का कितना असर होगा सब मिलके कितना अपोज करेंगे करंट का मतलब net opposition of the current इस पूरे circuit का opposition कितना बनेगा जो current को oppose करेगा resistance कितना बनेगा equivalent सारा मिला के तो point A और B के बीच हमारा R1 resistance है 10 ohm यह R2 10 ohm, 5 ohm, 1 ohm तो इन में से सबसे पहले क्या note करना है कौन series में है, कौन parallel में है यह पैचानना आपको आना चाहिए देखिए, series में जो resistance होते है न उन में current divide नहीं होता इस thumb rule को रट लीजी अच्छे से thumb rule बना लीजीए, series resistance में current divide नहीं होता, current same रहता है मतलब जिन resistance में current same होगा वो series में, yes और जिन में same नहीं होगा पैरलल, चलिए, point A से current चलाते हैं, सबसे पहले identify करेंगे, कौन series में, कौन parallel में, यहाँ से मेरा current चला, current आगे बढ़ा अभी तक कहीं divide नहीं होगा, बट जैसे इस point पर current आता है current के सामने अब दो रास्ते हैं, भाई, इधर से जाओं, यह सीधा निकलो दो रास्ते हैं, अब वो क्या करेगा, दोनो रास्तों से चला जाएगा, क्योंकि काटे तो दोनो ही रास्तों पे हैं, बोलें, चल कोई बात नहीं थोड़ा सा इधर से चला जाता हम, थोड़ा सा जाता ही नहीं, अगर ही बिल्कुल सीधी लाइन होती, सीधी वायर जुड़ी होती, इसे कहते हैं short circuit, मतलब current को आसान रास्टपसंद है, जैसे आपको आसान रास्टपसंद है, नमबर लेने का, short cut, ऐसे ही current को भी आसान रास्टा पसंद है, right? Now, यहाँ आके current camera दो पार्ट में डिवाइड हो गया, दोनों तरफ रेजिस्टेंस है, तो यहां से अब मेरा ये और आगे का जो भी रेजिस्टेंस है, वो पैरलल में है, यहां आकर करंट ने देखा हो, दो रास्ते फिर है भाई, यहां आकर फिर डिवाइड हो गया, तो इसका मतलब ये रेजिस आप किताब करेंगे, इनको एक बनाएंगे, इनका total resistance कितना होगा वो निकालेंगे, लिखने का तरीका आपका अच्छा होना चाहिए, तो सबसे पहले क्या लिखेंगे solution में आप, here, R3 and R4, R3 and R4, are in parallel, ये किसमें हमारे, parallel में, तो 1 upon R, इनका equivalent resistance निकालेंगे पहले, तो 1 upon 5 plus 1 upon 1, तो 1 upon R is equal to 5, हमारा क्या आगया, LCM, तो 1 plus 5, कितना आगया, 6 upon 5, इसको उल्टा करेंगे, क्योंकि हमें R चाहिए, इनका दोनों का equivalent resistance चाहिए, So, R is equal to 5 upon 6, इसको डब्बे पे बंद करेंगे, और एक नया डायगराम बनाएंगे, ताकि confusion ना हो, नया डायगराम बनाएए, point A, हिसाब करते जाओ, नया डायगराम बनाते जाओ, रूल याद रखो बस, और इन दोनों का एक हो गया भी, यह दोनों क्या हो गए, एक, तो R 1, 10 ohm, R 2, 10 ohm, और यह हो गया हमारा, कितना भी है, 5 upon 6, इसको डिवाइड ना करें कभी भी, यह बाद में काम आएगा, 5 upon 6 ohm, now, this 5, 1, 6 ohm, यह देखो, यहाँ पर फिर करन्ट डिवाइड हो रहा है, यह दोनों एक तो हो गए, इनका तो कर दिया हिसाब किताब, लेकिन अब यह वाला और यह वाला जो रिजिस्टेंस है, यह भी दोनों किसमें हैं, पैरलल में, इन दोनों का हिसाब किताब करे हैंगे, यह लिखेंगे, now, 10 ohm, मतलब R2, R2 and 5 upon 6 ohm, are in parallel, अब यह दोनों पैरलल में हैं, तो अब इन दोनों का भी वह फोर्मूला लगाएंगे, पैरलल वाला, right, कौन सा, 1 upon R is equal to 1 upon R1 plus 1 upon R2, जो पैरलल वाला हमारा फोर्मूला है, वह लगेगा, तो नाव, आगे कर लेते हैं, चलिए, So, 1 upon R again, 1 upon 5 upon 6, यह उल्टा हो जाएगा, 6 upon 5 plus 1 upon 10, एल शम लेजिए, 10, 12 plus 1, तो 1 upon R is equal to 13 upon 10, इसको उल्टा करेंगे, तो कितना आएगा? R is equal to 10 upon 13 ohm, ओके, तो इन दोनों का भी अब एक हो गया, और यह दोनों एक होके क्या बन गए? 10 upon 13 ohm, तो एक डाइगराम और बना लीजिए, चोटा सा, चलिए, अब चोटा सा डाइगराम कहा बनाए, यहाँ बना लेते हैं, 10 ohm, और यह हो गया हमारा 10 upon 13 ohm, यह point A, point B, 10 ohm, और यह 10 upon 13 ohm, ओके, अब यह दोनों देखें किसमे, है, यहाँ से current चला, यहाँ गया, यहाँ गया, और यहाँ कही current डिवाइड हुआ क्या, नहीं हुआ, तो इनमें इसमें भी जो current जा रहा है, वो इसमें जा रहा है, तो अब यह किसमें हैं, सीरीज में, तो सीरीज वाला formula लगाएंगे, rs is equal to r1 plus r2, लिख देंगे यह बात, क्या बात लिखेंगे, now 10 ohm and 10 upon 13 ohm are in सीरीज, दोनों सीरीज में, both in सीरीज, तो connect की, दोनों का add कर दीजिए, 10 ohm plus 10 upon 13, क्या हैगा भाई, एलशियम 13, और calculation करेंगे, तो कितना आ गया, 130 plus 10, तो r is equal to 140 upon 13, यह तो आप ऐसे लिख दीजिए, यह इसको divide करके, divide करके लिखेंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा, चलिए डिवाइड कर लेते हैं, तो हमारा resistance आया भाईया, equivalent resistance, 1 upon 40, 140 upon 13, 13 बन्जा 13, कितना बचा भाईया, 1, 0, point, 100 हो गया, कितनी बार चलेगा, देखो, 13, 65, तेरा चिका ठंतर, तेरा सत्य क्यान में, 13, 7 जा पर चला भाईया, तो कितना बचा फिर हमारा 9, फिर 7 पर चलेगा, एप्रोक्स 7, तो 10,77 ohm, यह हमारा एप्रोक्स में resistance आ गया, equivalent resistance of this circuit, इसी चैप्टर से related कुछ और numericals, जैसे resistivity पर क्या फरक पड़ता है, किसी वायर की length को बढ़ाते हैं, घटाते हैं, resistance पर क्या फरक पड़ता है, और electric power, electric energy, current देने पर कितनी heat पैदा होती है, तो ऐसे कुछ numericals हैं, जो आते रहते हैं, तो सबसे ज़्यादा जो important है, तो वो resistance पर क्या फरक पड़ता है, length wire की हम increase करेंगे, और उसको stretch करेंगे wire को, length double हो जाएगी, triple हो जाएगी, तो नया resistance क्या बनेगा, इस type के question अक्सर exam से पूछे जाते हैं, और ऐसे question भी बार बार आते हैं, फिर उसके बाद power पूछ लेता है और कहीं बार घर की जो हमारा consumption होती है, electricity की unit, कितनी खर्च हुई, वो भी पूछ लेता है, तो ऐसी कुछ वीडियो अब आने वाले time में आपको मिल जाएंगी, तो आप जादा से जादा वीडियो को subscribe करे, चैनल को, जादा से जादा वीडियो को नहीं, चैनल को subscribe करे, वाई और वीडियो को share करे, और thank you, God bless you.